अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Haider Tech. आज के इस एपिसोड में मैं आपको बच्चों के लिए बनाए जाने वाले सबसे advance toys के बारे में बताने जा रहा हूं। So let's begin. Balloon puncture. दोस्तों वैसे तो आप सबने amazing toys देखे होंगे, लेकिन इस जैसा इनक्रेडिबल टॉय आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा। इसे एक चाइनीज कंपनी योको के डेवलपर्स ने बनाया है। ये बेसिकली इन्फ्लेटेबल बलून्स हैं, लेकिन इस कंपनी ने ऑर्डिनरी बलून्स को भी नेक्स्ट लेवल पर पहुंचा दिया है। इन्होंने इन बलून्स की मदद से रेडियो कंट्रोल रोबोट्स डिजाइन किए हैं। इस रोबोट का साइज बहुत छोटा होता है और इसकी बॉडी रोटेटेबल होती है। इसके अलावा इसके दो हाथ भी हैं जो कि मूवेबल होते हैं। इस बलून के ऊपर ही रोबोट का फेस भी बनाया गया है। इस टॉय को दो प्लेयर्स अपने रिमोट कंट्रोल की मदद से खेलते हैं। ये दोनों रोबोट्स एक दूसरे को तब तक पंच करते हैं जब तक इनमें से एक बलून फट नहीं जाता। जिस प्लेयर का बलून फट जाता है वो हार जाता है, जबकि दूसरा प्लेयर जीत जाता है। इस टॉय के साथ आपको बहुत से रोबोट फेस वाले बलून्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं। आप इस टॉय को सिर्फ पचास डॉलर में बाय कर सकते हैं। DJI Robo Master S1। दोस्तों अगर आप अपने बच्चों की लर्निंग स्किल्स को बढ़ाना चाहते हैं तो ये टॉय आपके लिए बेस्ट चॉइस साबित होगा। इसका नाम DJI Robo Master है और इसे DJI ने डिजाइन किया है। ये बेसिकली एक रोबोट है जिसे आपका बच्चा कुछ भी सीख सकता है। इसे एक स्पेशल रिमोट कंट्रोल की मदद से ऑपरेट किया जाता है। इसके अंदर बिल्ट इन कैमरा और स्मार्ट सेंसर्स लगाए गए हैं जिनकी मदद से ये ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्स करता है। इसके अलावा इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम भी लगाया गया है जिसकी वजह से ये किसी भी ऑब्स्टिकल को सेंस कर लेता है और इसे टकराता नहीं है। ये रोबोट आपके बच्चे को फिजिक्स, मैथ, प्रोग्रामिंग और इवन के रोबोट्स को अंडरस्टैंड करने में भी हेल्प करता है। इसके अंदर ज्यादा बेनिफिट्स की वजह से इसके डेवलपर्स ने इसे रोबो मास्टर का नाम दिया है। इसके अंदर डिफरेंट कमांड सेव की जा सकती हैं और फिर ये कमांड्स पर अमल करता है। आप इसका रेसिंग मोड ऑन करके अपने फ्रेंड्स के रोबोट के साथ इसकी रेस भी करवा सकते हैं। इस यूजफुल टॉय की प्राइस तकरीबन पाँच सौ पचास डॉलर है। तो रिमोट कंट्रोल कार्स हर बच्चे की ही फेवरेट होती हैं, लेकिन अगर आप अपने बच्चे के लिए next level remote control car buy करना चाहते हैं तो ये टॉय आपके लिए बेस्ट चॉइस साबित होगा। फर्स्ट क्लास में तो इसकी शेप बहुत ही अनयूजुअल लगती है क्योंकि इसके व्हील्स कार के मुकाबले में काफी ज्यादा बड़े होते हैं, लेकिन इसके व्हील्स का साइज बड़ा रखने की एक खास वजह है। इसके बड़े बड़े टायर्स इसलिए लगाए गए हैं ताकि ये किसी भी सरफेस पर इजीली मूव कर सके, फिर चाहे वो सरफेस वर्टिकल हो या फिर हॉरिजॉन्टल। इन व्हील्स को सॉफ्ट रबड़ से बनाया गया है। ये बहुत ही ड्यूरेबल होते हैं और कार को डैमेज होने से बचाते हैं। आप इसे ग्लास वाली सरफेस पर भी इजीली चला सकते हैं क्योंकि रबड़ के टायर्स का ये फायदा होता है कि इसे ग्लास पर स्क्रैचेस नहीं बनते। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इसके अंदर फ्लाइट मोड भी लगाया गया है। अगर इसके रास्ते में कोई चीज आ रही हो तो आप अपनी कार को बाईस इंच तक जंप भी करवा सकते हैं। ये कार रियली इनक्रेडिबल है और आप इसे तकरीबन चालीस डॉलर में बाय कर सकते हैं। फिन गियर्स। दोस्तों अगर स्पिनर्स की बात करें तो इनका ट्रेंड काफी पुराना हो चुका है। अगर आज से एक या दो साल पहले की बात की जाए तो ये टॉय बहुत ही पॉपुलर हुआ करता था। हर कोई इसे यूज करता था और इन्हें स्ट्रेस रिलीफ गैजेट कहा जाता था। लेकिन एक अमेरिकन कंपनी जिसका नाम फिन गियर्स है, अब इसने इस टॉय का एक ब्रांड न्यू वर्जन इंट्रोड्यूस करवाया है।
ये टॉय तीन रिंग्स पर मुश्तमिल होता है और ये तीनों रिंग्स आपस में एक मैग्नेट के साथ कनेक्ट होते हैं। बच्चे इन रिंग्स को फिंगर्स में डालकर किसी भी डायरेक्शन में घुमा सकते हैं। इनके अंदर लगे मैग्नेट्स की वजह से ये एक दूसरे से जुड़ते भी नहीं हैं और अलग होकर गिरते भी नहीं हैं। इन toys के बॉक्स पर कंपनी की तरफ से दस ट्रिक्स भी लिखी होती हैं, जिनकी मदद से इस टॉय को और भी ज़्यादा इंजॉयबल बनाया जा सकता है। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि बच्चे अपनी क्रिएटिविटी बढ़ाने के लिए खुद से नई ट्रिक्स भी बना सकते हैं। ये एक ऐसा टॉय है जिसे ना सिर्फ बच्चे बल्कि बड़े भी बहुत शौक से खेल सकते हैं। आप इसे फिंगर्स के अलावा टेबल पर भी रख के खेल सकते हैं। इस इनक्रेडिबल टॉय को आप पंद्रह डॉलर में बाय कर सकते हैं। जैक्स दोस्तों toys हर बच्चे के ही फेवरेट होते हैं। इनकी मदद से वो बिजी रहते हैं और इनके अंदर क्रिएटिविटी भी बढ़ती है। वैसे तो हर टॉय कंपनी ही ऐसे toys बनाने की कोशिश करती है जो बच्चों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकें और बच्चे इनके साथ खेलकर एंजॉय करें, लेकिन जिंग कंपनी का बनाया गया ये अमेजिंग टॉय आपके बच्चे के लिए बेस्ट टाइम पास साबित होगा। इस टॉय का नाम जैक्स है और इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इसे ना सिर्फ घर के बाहर बल्कि घर के अंदर भी इजीली खेला जा सकता है। दूसरे toys की तरह इसके किसी चीज से लगकर टूटने का भी कोई खतरा नहीं होता। इसकी वजह यह है कि ये टॉय फोम का बना होता है। इसके फ्रंट पर तीन सक्शन कप्स लगाए गए हैं, जिनकी मदद से ये टॉय किसी भी सरफेस पर चिपक जाता है। ये एक बहुत ही सेफ टॉय है और इससे आपके बच्चे को चोट लगने का भी खतरा नहीं होता। इवन कि छोटे बच्चे भी इस टॉय से इजीली खेल सकते हैं। इसकी शेप एक एक्स की तरह होती है। इस टॉय को बहुत से डिफरेंट तरीकों से खेला जा सकता है और मजे की बात यह है कि बच्चे इसे हर चीज पर थ्रो करके इसकी सक्शन पावर को चेक कर सकते हैं, जिसका फायदा ये होता है कि बच्चे बोर नहीं होते। आप इस अमेजिंग टॉय को सिर्फ अठारह डॉलर में बाय कर सकते हैं। शेल्बी डिस्ट्रॉयर। दोस्तों एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टॉय बनाने के लिए यकीनन बहुत ज़्यादा मेहनत और टाइम की ज़रूरत होती है। ये जो टॉय आप देख रहे हैं, इसके डेवलपर्स को इसे बनाने में सात महीने का वक्त लगा था। हालांकि देखने में तो ये एक सिंपल सी गन है, लेकिन इसके अंदर बहुत से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फीचर्स मौजूद हैं। ये एक टॉय वेपन है और जब इसे शूट किया जाता है तो इसके अंदर से फोम डिस्क्स निकलती हैं। ये बहुत सॉफ्ट, लाइट वेट और कम्प्लीटली सेफ होती हैं। इनके लाइट वेट होने का फ़ायदा ये होता है कि इनकी स्पीड बहुत तेज़ होती है और ये ज़्यादा फासले पर खड़े हुए टारगेट को भी इजीली हिट कर सकती हैं। इस ब्लास्टर की पावर को आप अपनी मर्जी से एडजस्ट भी कर सकते हैं। अगर आप एक अच्छे प्लेयर हैं तो आप एक मिनट के अंदर छह राउंड्स भी खेल सकते हैं। इस टॉय की एक और ख़ास बात यह भी है कि इसके अंदर एक वक्त में आप एक सौ बीस डिस्क लोड कर सकते हैं। इस टॉय की अपीयरेंस बहुत ही रियलिस्टिक होती है, प्लस इसमें लगाई गई एलईडी लाइट इसे और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देती है। ये टॉय रियली इनक्रेडिबल है। कास्टिंग। दोस्तों अगर आपके बच्चे को फिशिंग करने का शौक है तो इस गेम की मदद से आप घर बैठे इसका शौक पूरा कर सकते हैं। असल में ये एक वीआर फिशिंग गेम है। इसके जरिए आपका बच्चा अपने रूम में बैठकर रियल फिशिंग का मजा ले सकता है। ये सिस्टम एक सिंपल सी ऐप के जरिए आपके मोबाइल से कनेक्ट हो जाता है। इस गेम में आपको बाकायदा एक रोड भी प्रोवाइड की जाती है। इस रोड के फ्रंट पर एक होल्डर लगाया गया है जिसके अंदर आप अपना मोबाइल एडजस्ट कर सकते हैं।
इसे किसी भी एलईडी या कंप्यूटर स्क्रीन पर खेला जा सकता है। इसके अलावा फिशिंग रोड के अंदर दो सेंसर लगे होते हैं जो कि आपकी बच्चे की मूवमेंट और एक्शन को रीड करते हैं और इसकी दी गई कमांड्स को फॉलो करते हैं। इस आर्टिफिशियल ओशन में मछलियों की सत्तर स्पीसीज मौजूद होती हैं जो कि शक्ल और बिहेवियर दोनों में एक दूसरे से डिफरेंट होती हैं। ये चारा भी मुख्तलिफ किस्म का खाती हैं और इन सब का शिकार करने का अलग अलग तरीका होता है। वेल, अगर आपको फिशिंग करने का शौक है तो आप इस इंटरेस्टिंग गेम को तीन सौ डॉलर में बाय कर सकते हैं। स्फीरो मिनी एक्टिविटी किट। दोस्तों ये जो टॉय आप देख रहे हैं ये एक स्पीरो शेप रोबोट है जिसे बच्चों के खेलने के लिए बनाया गया है। ये टॉय देखने में बहुत ही कूल लगता है। इस टॉय बॉक्स में आपको 28 पीसेस दिए जाते हैं जिन्हें असेंबल करके टॉय की शक्ल दी जाती है। इसके बाद आप इसे एक ऐप के जरिए अपने मोबाइल से कनेक्ट करके इजीली ऑपरेट कर सकते हैं। इस रोबोट की शक्ल एक छोटी सी बॉल की तरह होती है, लेकिन इससे आप बहुत सी गेम्स खेल सकते हैं। इसे मिनी बॉलिंग की तरह भी खेला जा सकता है और ये एक आरसी टॉय भी बन सकता है। ये टॉय आपकी दी गई कमांड पर एक्शन लेता है और अगर आपका मूड खराब हो जाए तो ये आपके लिए एक रिलैक्सिंग गैजेट का काम भी करता है। इसके डेवलपर्स का कहना है कि इस टॉय की मदद से आप पंद्रह डिफरेंट गेम्स खेल सकते हैं। बेसिकली आप इसे मल्टी आर्केड गेम भी कह सकते हैं। आप इस अमेजिंग टॉय को सिर्फ अस्सी डॉलर में परचेज कर सकते हैं।
दोस्तों अगर आप मेरे व्लॉगिंग चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो इस आइकन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।